हमारे लालू यादव जी, तेजस्वी यादव जी ने मिल कर के नीतीश कुमार जी के साथ गठबंधन बनाया और वो लक्ष्य था भारतीय जनता पार्टी को कैसे हम परास्त करने का काम करें।
जी।
तो आनंद मोहन का उन्होंने एक इस रूप में कहा होगा, वो तो जनता के बीच कह रहे थे, सब लोग को कहे हैं, सब लोग को बराबर हर सभा में हम लोग भी कहते हैं, वो भी कहते हैं।
जी। जी।
ये कोई नई बात, कोई आश्चर्यजनक बात नहीं है।
जी। लेकिन नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ धीरज सिंह। मूर्ति आवरण के एक कार्यक्रम के दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और आनंद मोहन एक मंच पर दिखे। हमारे साथ है आरजेडी के वरिष्ठ नेता श्याम रजक जी। सर, कर एक मूर्ति अनावरण के कार्यक्रम के दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और आनंद मोहन एक मंच पर दिखे। नीतीश कुमार तो खुली छूट उनको दी है, बोले कि जो करना है वो कीजिए, हम आपके साथ हैं।
निश्चित रूप से नीतीश कुमार जी ने सही बात कही है, क्योंकि व्यक्तिगत और सामाजिक कार्यों में जाना, इसको अन्यथा नहीं लेना चाहिए, इसको दूसरे ढंग से नहीं देखना चाहिए।
जी। जी।
वो राजनीतिक कार्यक्रम नहीं था, वो कार्यक्रम था आनंद मोहन जी अपने दादा और चाचा के प्रतिमा का उद्घाटन कराने के लिए माननीय मुख्यमंत्री जी को उन्होंने ले गए थे।
जी।
जब उद्घाटन होता है तो सभा भी होती है। तो नीतीश कुमार के सामने एक ही लक्ष्य है, जो हमारे लालू यादव जी, तेजस्वी यादव जी ने मिल कर के नीतीश कुमार जी के साथ गठबंधन बनाया और वो लक्ष्य था भारतीय जनता पार्टी को कैसे हम परास्त करने का काम करें।
जी।
और उसी के बाद कांग्रेस पार्टी, अन्य वामपंथी पार्टी, अन्य क्षेत्रीय पार्टी का गठजोड़ होने लगा। कुछ इंडिपेंडेंट लोग भी हमारे साथ जुड़ने का काम किए। तो नीतीश कुमार जी के सामने लक्ष्य है कि आरएसएस रूपी मोदी बीजेपी को कैसे समाप्त किया जाए, इसमें सब लोगों को सम्मिलित किया जाए।
जी।
उसी क्रम में उन्होंने इस बात को कहा होगा, क्योंकि उनके सामने एक ही दृष्टि है, एक ही विचार है और एक ही सोच है, एक ही विजन है कि भारतीय जनता पार्टी को परास्त करना।
जी। जी। लेकिन
तो आनंद मोहन का उन्होंने एक इस रूप में कहा होगा, वो तो जनता के बीच कह रहे थे, और सब लोग को कहे हैं, सब लोग को बराबर हर सभा में हम लोग भी कहते हैं, वो भी कहते हैं।
जी। जी।
ये कोई नई बात, कोई आश्चर्यजनक बात नहीं है।
जी। लेकिन पिछले दिनों सर जो एक कविता को लेकर आनंद मोहन और जो आपके पार्टी के राज्यसभा सांसद है मनोज झा के बीच जो विवाद हुआ, कहीं ना कहीं लगता है कि नीतीश कुमार अब आनंद मोहन के समर्थन में है इस बयान के बाद।
देखिए, आप उस वक्तव्य को और इस कार्यक्रम को आप जोड़ने का काम मत कीजिए, वो सामाजिक कार्य है उनका।
जी।
और यहाँ जो राज्यसभा के सदन में मनोज झा जी ने ओम प्रकाश वाल्मीकि जी का जो कविता पाठ किया, ठाकुर का कुआं, वो अलग है। वो इस बात को उन्होंने अपने कविता के साथ कहने का काम किया।
जी।
ठाकुर का कुआं, कोई ठाकुर का मतलब कोई जात नहीं, कोई धर्म नहीं, कोई व्यक्ति नहीं, बल्कि एक तानाशाही, एक घमंडिया जो लोग हैं, भारतीय जनता पार्टी के लोग जिसको अनुसरण करते हैं, उसके खिलाफ वो कठोर वक्तव्य थे हमारे मनोज झा जी, हमारे राष्ट्रीय प्रवक्ता का। और उन्होंने उसको बड़े ही एक शिक्षक की भांति, जिस तरह शिक्षक अपने शिष्यों को समझाता है, उस तरह उन्होंने हर वर्ड को संधि विच्छेद कर कर करके समझाने का काम किया। बहुत लोग समझे, बहुत लोग मन में पाले रहे तो नहीं समझ पाए। तो इसको अलग रूप से जात और धर्म के रूप में नहीं लेना चाहिए। मनोज झा जी समाजवादी विचारधारा के हैं, वो कभी भी जात और धर्म से ऊपर उठ कर करके बात करते हैं। हम लोग राष्ट्रीय जनता दल हरदम ए टू जेड की बात करती है,
जी।
कभी व्यक्ति जाति की बात नहीं करते। हम विचारों के खिलाफ हैं और आरएसएस देश को नेस्तनाबूद करना चाहती है, उस विचार के खिलाफ है, क्योंकि आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक, शैक्षणिक जड़ता लाने का काम भारतीय जनता पार्टी कर रही है। इस देश में जिस तरह आर्थिक गुलामी की ओर हम बढ़ रहे हैं, इसके खिलाफ मनोज झा जी ने उस घमंडे लोगों को ठाकुर का कुआं का उदाहरण देने का काम किया।
एक सवाल है सर कि कल कार्यक्रम के बाद जब आनंद मोहन से यह पूछा गया CM Nitish से आपकी करीबी बढ़ती जा रही, तो उन्होंने कहा कि चेतन आनंद और लवली आनंद अभी आरजेडी में है, मैं अपना निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र हूँ। क्या अगर ऐसा होता है कि वो नीतीश कुमार की पार्टी में शामिल होंगे तो आप लोग खुश रहेंगे?
हम लोग सब इंडिया गठबंधन है, जनता दल यू, राष्ट्रीय जनता दल, कांग्रेस, सब लोग एक इंडिया गठबंधन के एक अंग है। वो क्या लेंगे राय, वो उनका व्यक्तिगत है, लेकिन हमारा एक ही मकसद है, भारतीय जनता पार्टी को परास्त करना।
जी। तो जो उनके एक खास समाज से जो आप लोग को आरजेडी को फायदा होता था कहीं ना कहीं।
मैंने बार बार कहा है कि राष्ट्रीय जनता दल कभी समाज, जाति, व्यक्ति का बात नहीं करती है। हम ए टू जेड की बात करते हैं, हम सर्वधर्म समभाव में बात करते हैं, हम सभी जातियों में आत्मसात करने का काम करते हैं, हमारा सबके प्रति सम्मान है। इसलिए अगर कोई ये सोचते हैं कि कोई जाति की बात, हम जाति गणना क्यों कराना चाहते थे और जाति गणना क्यों कराएँ, इसके पीछे कोई जात नहीं था। ये बताना था किस वर्ग के लोग आज उनकी किस हाशिए पर हैं, उनकी आर्थिक स्थिति क्या है, सामाजिक स्थिति क्या है, राजनीतिक स्थिति क्या है, वो किस कुएं पर रह रहे हैं, उनकी जो समस्या है उन समस्याओं का समाधान क्यों नहीं हो रहा है, किस वर्ग के लोग हैं। ये है, उसमें सवर्ण भी है, दलित भी है, पिछड़े भी है, अति पिछड़े भी है। इसको जाति की बात क्यों करते हो? जाति गणना कोई जाति बात का नहीं, जाति बात तो वो कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी, वो हर समय जात की बात करती है। वो कहते हैं कि नरेंद्र मोदी काछी जात का है, अति पिछड़ा जात का है। मैंने तो कभी नहीं कहा कि लालू यादव पिछड़ा वर्ग के हैं। हमने ये तो कहा कि जो समाज में नब्बे भाग जो पीछे है, उस नब्बे भाग को एकजुट कर कर करके समाज की समानता के रूप में लाने का काम करना है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। ये, ये आरजेडी के वरिष्ठ नेता श्याम रजक, दिल्ली से News4Nation के लिए मैं धीरज सिंह।